हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ रितु और आप सबका स्वागत है हमारे रेसिपीज़ की किचन में। आज हम बनाएंगे गेहूं के आटे से लच्छे वाला पराठा और ये वाकई में बहुत सॉफ्ट है और मुंह में डालते से ही घुलने वाला है। इतना टेस्टी लगता है और आप इसे किसी भी सब्ज़ी के साथ में सर्व कर सकते हैं। तो चलिए इसे बनाने के लिए शुरुआत करते हैं। तो इसे बनाने के लिए यहाँ लिया है मैंने गेहूं का आटा और उसे पहले छान लिया है। और यहाँ उसका जो चौकोर होता है इसे निकालना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि जिस वक्त हम इसे बनाएंगे तो ये अगर चौकोर रहता है तो थोड़ा सा सॉफ्ट नहीं रहेगा और जब इसे चौकोर निकाल देंगे तो ये बहुत ही सॉफ्ट रहेगा और बहुत मुलायम पराठा बनेगा ये। तो इसे बनाने के लिए हमने गेहूं का आटा, उसमें डाल दिया है नमक आधा चम्मच और डाल देंगे एक अंडा। तो यहाँ पे हमने अंडे की जर्दी के साथ में इसे डाल दिया है और इसे अच्छे से कर लेना है मिक्स। और जब ये अच्छे से मिक्स हो जाएगा तो आप देख सकते हैं बहुत अच्छे से मिक्स हो गया है। और अब इसमें डालेंगे हम पानी, और पानी मैंने यहाँ हल्का गुनगुना सा पानी लिया है, गर्म बहुत नहीं है और ना ही रूम टेम्परेचर का, हल्का गुनगुना पानी लिया है। और उसमें हमने अच्छे से गूँथ लिया और अब थोड़ा सा पानी डाल के इस तरीके से इसे मसल लेना है आटे को। तो लगभग एक से दो मिनट तक हम अच्छे से मसल लिए हैं और अब इसे रोल करके हमने इसे पेड़ा बना लिया है एक बड़ा, और इसे अब ढक कर रख देंगे। तो हमने इसे ढक लेना है पंद्रह से बीस मिनट के लिए। तो यहाँ पंद्रह मिनट हो चुके हैं, आटा अच्छे से सेट हो चुका है। ऐसा हमने इसलिए किया क्योंकि जब हम आ, उसको बनाएंगे, लच्छे बनाएंगे तो वो बिल्कुल सॉफ्ट से रहेंगे और बहुत अच्छे रहेंगे ये, ताकि आप एक ओवरनाइट भी अगर उसे रखते हैं तो भी वो पराठा सॉफ्ट ही रहेगा। तो हमने इसका एक छोटा सा पेड़ा बना लिया है। तो यहाँ देख सकते हैं बिल्कुल छोटा सा पेड़ा बना लिया है। तो आप जिस आकार का बनाना चाहते हैं, मतलब जिस साइज़ का बनाना चाहते हैं, उतने साइज़ का आपने पेड़ा ले लेना है। तो हमने रोटी बेल ली है। अब इस पर लगा लेंगे ऑयल। आप यहाँ पे घी भी इस्तेमाल कर सकते हैं। यहाँ मैंने सनफ्लावर ऑयल इसको यूज़ किया है। और अब आप देख सकते हैं मैंने बहुत पतली सी रोटी बेली है और अब उसे हम ये इस तरीके से लेयर बनाएंगे, हम फोल्ड करते चलेंगे। यहाँ आप देख सकते हैं मैं किस तरीके से फोल्ड कर रही हूँ। ये पहला तरीका है लच्छे पराठे बनाने का। और उसे अच्छे से प्रेस कर लिया है और अब हमने उसे कर लेना है रोल। तो यहाँ आप देख सकते हैं बहुत अच्छे से लेयर आई है और उसे हमने इस तरीके से फोल्ड किया है। और जो एंड का सिरा होता है उसे ट्विस्ट करके हमने नीचे प्रेस कर देना है और बहुत हल्के हाथों से रोटी बेल लेनी है। और ये है स्टेप नंबर टू, यानी दूसरे नंबर का पराठा। तो हमने इसमें काट लेना है। जो पिज़्ज़ा कटर होता है आप उससे भी काट सकते हैं इसे, या चाकू से, जो भी इक्विपमेंट आपके पास में है उससे आप इसे काट सकते हैं। और अब लगा लेंगे उसके ऊपर तेल और वापस डस्ट कर देना है सूखा आटा। बहुत ज़्यादा नहीं, थोड़ा ही सूखा आटा डस्ट कर लेना है। और अब इकट्ठा कर लेंगे पूरे लच्छे हम।
तो इस तरीके से हमने इकट्ठा पूरे उठा लिए हैं लच्छे और अब इसे हम ट्विस्ट कर लेंगे। तो यहाँ आप देख सकते हैं मैंने चकले के ऊपर रख लिया है और इसे ट्विस्ट कर लिया है और अब वापस कर लेंगे उसी तरीके से फोल्ड। तो ये वाला जो पराठा है इसमें लच्छे बहुत सारे बनते हैं क्योंकि हमने उसे काट लिया था और इसे भी हल्के हाथों से बेल लेंगे और अब इसे सेक लेना है। तो हमने दोनों पराठे, पहला भी पराठा इसी तरीके से सेक लिया और इसे भी इसी तरीके से सेक लेंगे। जब हल्का सिक जाता है तो अच्छे से ऑयल लगा लेना है। तो बन के रेडी हैं हमारे पराठे। तो यहाँ आप देख सकते हैं बहुत सारी लेयर्स आई हैं और बहुत ही टेस्टी लगता है ये पराठा, बच्चों को तो बहुत पसंद आता है। तो आपको ये मेरी रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक का बटन प्रेस करना ना भूलें। नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें। और कमेंट बॉक्स में मुझे ज़रूर बताएं कि आपको रेसिपी कैसे लगी। Thank you for watching.